जैश्री राधे, पुझे श्री सद्गुर्दे भगवान के चरणों में पणाओ पुझे श्री राधा बाबा कहते हैं भगवान के यहां अवश्य सुनाई होती है सत्संग करने से मनुष्य को थोड़ी या बहुत अवश्य शांती मिलती है श्रधा जिस दिन पूरी हो जाएगी उस दिन भगवान की दया एवं भगवान दोनों ही आपके सामने आ जाएंगे दया मैंसे प्रार्थना करने चाहिए भगवान से प्रार्थना करने चाहिए प्रभू मेरे अंतर करण में शुद्ध दया एवं प्रेम का संचार कीजी भगवान अतिशे दयालू है भक्त को कभी निराश नहीं करते उनके यहाँ विलंब से या जल्दी अवश्य सुनाई होती है प्रती दिन आयू कम हो रही है मृत्यू निकटा रही है इसे मत भूले मृत्यू के बाद आपके न रहने पर भी यहाँ किसी काम में कोई अडचन न होगी यह है बिल्कुल ठीक मानिए आप देखते हैं परिवार में किसी प्रमुख व्यक्ति की मृत्यू के समय कितना हाहाकार मचता है पर पीछे सब अतीत के गर्भ में दब जाता है उनका अभाव कितने आदमियों को खटकता है यही दशा हम सब की होगी लोग भूल जाएंगे और जगत का काम ठीक जैसा चलना चाहिए वैसा चलता रहेगा पर आपके बिना एक काम नहीं होगा आपके लिए भजन आपको ही करना पड़ेगा इस काम की पूर्ति आपको ही करनी पड़ेगी इसलिए खूब गंभीरता से मन को जो यहां फस रहा है यहां से निकाल कर आगे इसको सुधार में लगाईए भगवत प्राप्ति के सिवा कोई ऐसी स्थिती नहीं है कि जो आपको निर्भै कर सके जहां से पतन का भै न हो सर्वत्र अशान्ति सर्वत्र भै लगा हुआ है इसलिए उस स्थिती को पाने में ही हमारी सार्थकता है जिसे पाकर अशान्ति मिठ जाए अनन्त शान्ति मिल जाए सदा के लिए हम सुखी हो जाए सदा के लिए हम सुखी हो जाए जैश्री रादे